Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। कक्षा 12 इतिहास का पाठ 6 भक्ति एवं सूफी परंपराएँ, इसका एक और बेहद इंपॉर्टेंट और खास टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूँ, और वो है सूफी मत का विकास, यानी सूफीज्म का पूरा कंसेप्ट हम इसमें देखेंगे। अब इससे पहले हमने इंपॉर्टेंट भक्ति के स्टार्टिंग का कंसेप्ट देख लिया है। अब हम थोड़ा सूफी की तरफ चलेंगे और समझेंगे कि इस्लामिक परंपराओं में कैसे ये भारत में पनपा और क्या-क्या इंपॉर्टेंट इसके चीजें हैं। पर इससे पहले कि ये महत्वपूर्ण टॉपिक हम शुरू करें, एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ आप घर बैठे कक्षा 7 से 12 तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क पा सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, यानी आप स्टेट बोर्ड अगर Madhya Pradesh board, UP board, Haryana board या bihar board कहीं की पढ़ाई कर रहे हो, या आप एनसीईआरटी सीबीएसई बोर्ड की पढ़ाई कर रहे हो, सारी की सारी शिक्षा हिंदी माध्यम में आपको बिल्कुल निःशुल्क Magnet Brains Hindi पर उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए आपको एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है और निःशुल्क रूप से आप अपनी शिक्षा यहां पर पा सकते हैं। इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट टॉपिक और थोड़ा सा भारत में पूरे बैकग्राउंड के साथ समझते हैं कि सूफी मत क्या है, सूफी मत का विकास कैसे हुआ और सूफीज्म का मतलब क्या है। अब देखिए, सारी चीजों को समेटते हुए चलिए, शुरू से ध्यान करिए। 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक हमने देखा ब्राह्मण परंपराओं में या ब्राह्मण धर्म परंपराओं में क्या हुआ, जातिगत समस्याएँ आ गई, कर्मकांड आ गया, दिखावा और आडंबर आ गया और इससे फिर लोग परेशान होने लगे। फिर बौद्ध और जैन धर्म पनपा, उसमें इन सभी चीजों को हटा दिया गया, मूर्ति पूजा हटा दी गई और सारे वेद पुराण को मानने से इंकार कर दिया और धार्मिक समानता की बात, सामाजिक समानता यानी किसी भी जाति में कोई भेद नहीं, सब लोग इसमें आ सकते हैं, तेजी से पनपने लगा। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, शुंग वंश आया, गुप्त वंश आया, फिर हिंदू धर्म ब्राह्मण धर्म बढ़ने लगा। फिर वैष्णव परंपरा आई, शाक्त परंपरा आई, जिसमें भक्ति को प्रधानता दी गई। धीरे धीरे वो काल पनप रहा था, बढ़ रहा था। 8वीं से 18वीं शताब्दी की हम चर्चा कर रहे हैं। इसी बीच 8वीं शताब्दी में एक और क्रांतिकारी चीज भारत में हुई और वो ये हुई कि 711 में मोहम्मद बिन कासिम ने सबसे पहले क्या किया, भारत पर आक्रमण करना शुरू किया और सिंध को उसने जीत लिया। अब ये मोहम्मद बिन कासिम क्या था, निश्चित तौर पर मुसलमान ये आक्रांता था, इसलिए इस्लामिक परंपराएँ अब भारत में घुसनी शुरू हुई है। तो एक तरह से ये सूफी मत के विकास के साथ साथ हम इस्लामिक परंपरा को भी देख रहे हैं। इस्लामिक परंपरा ये भारत में कैसे आ रही है। और राजपूत काल में कई बार आक्रमण हुए, तो उसमें ये जो मोहम्मद बिन कासिम था, इसने सबसे ये आक्रमण करके सिंध को अपने अंदर लेना शुरू किया। ये पूरा कंसेप्ट चलता रहा। फिर मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गजनवी, ये सारे आप पता है कई बार आक्रमण हुए, वो एक अलग कंसेप्ट है। और यहाँ पर लेकिन अभी तक ये जो आक्रमण हो रहे थे, इसमें कोई एक ऑल इंडिया किंगडम यहां पर स्थापित नहीं किया जा रहा था, कोई एक बड़ा साम्राज्य स्थापित नहीं हो रहा था। ठीक है, आक्रमण हो रहे थे, लोगों का आना जाना भी शामिल था, बीच में अलबरूनी भी इस तरह के यात्री भी आते रहे, इब्न बतूता आता रहा, सब कुछ होता रहा। इब्न बतूता तो खैर दिल्ली सल्तनत के आने के बाद हुआ।
लेकिन जो बारहवीं शताब्दी ईस्वी हुई, इसमें क्या हुआ, मोहम्मद गोरी ने भारत में तुर्क आक्रमणों की एक नवीन श्रृंखला का सूत्रपात किया और 1206 तेरहवीं शताब्दी में कुतुबुद्दीन ऐबक के नेतृत्व में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई, जिसे दास सल्तनत या पहले स्लेव डायनास्टी आई और उसमें आगे फिर खिलजी, तुगलक सब लोग उसमें होते गए। तो 1206 में बाकायदा भारत में एक ऐसी सल्तनत बनी जिसका सम्राट मुसलमान हुआ। इससे पहले आक्रमण हो रहे थे, लूट के चले जाते थे, लूटपाट होती थी, लड़ाई झगड़े होते थे, छोटे मोटे कब्जे भी होते थे, लेकिन बाकायदा 1206 में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो गई। अब जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो गई, जब एक सल्तनत वहां पर बनेगी, एक सरकार वहां पर रहेगी, तो फिर क्या होगा? फिर उस सरकार के संबंधित जो धर्म है उसका प्रचार होगा, उसकी नीतियों का प्रचार होगा, लोग बाहर से जो आ रहे हैं वो यहां पर बसने शुरू होंगे, मुसलमान इस्लाम, फिर यहां के लोग भी इस्लाम में कन्वर्ट होंगे, इस्लाम धर्म को अपनाएंगे, पूजा पद्धति एक दूसरे से मिलेगी जुलेगी। लेकिन एक चीज जो दिखाई पड़ती है कि ये जो इस्लामिक परंपरा है, इसमें भी वही समस्याओं से परेशान होकर एक नया पंथ उभरता हुआ दिखाई पड़ता है। मतलब जो हिंदू धर्म में बहुत ज्यादा पूजा पाठ और कर्मकांड से परेशान हुआ तो भक्ति वाला आंदोलन चलने लगा, उसी तरीके से इस्लामिक जो हार्डकोर उनकी जो नीति थी, जो शरिया था, जो कुरान था, उससे थोड़ा सा हल, उससे मतलब अपने आप को हल्का करके और उसको और ज्यादा साधारण होकर जीवन जीने वाली परंपरा का विकास इस्लाम में भी हुआ, जिसे आप सूफी परंपरा कहते हैं। क्या एक तरह से अगर आप आप आसान भाषा में समझना चाहें तो इस्लाम में जो भक्ति वाला कंसेप्ट है वो सूफी में आता है। अब कैसे आएगा समझेंगे। तो ये हमने देखा कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना 1206 में हो जाती है और आगे चलकर भारत में दक्षिण और अन्य भागों में भी दिल्ली सल्तनत का विस्तार होता है और पूरा शासन जो है पूरे देश में उसकी स्वीकृति बनने लगती है। निसंदेह भारत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना एक युग परिवर्तनकारी घटना थी, क्योंकि भारत में पहली बार ऐसी राज्य की स्थापना हुई थी जिसका धर्म जनसाधारण के धर्म से एकदम भिन्न था। बिल्कुल ठीक बात है। तो दिल्ली सल्तनत की जब ये जब स्थापना हुई, कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और इस तरह के सारे राजा आते गए, इनका जो धर्म था वो धर्म यहां चल रहे धर्मों से बिल्कुल अलग था। तो एक तो एक नवीन परंपरा भारत में उभरती हुई दिखाई पड़ रही थी, ठीक है, और इस्लामिक ट्रेडिशन आ रहा था। मुसलमान शासक को चलने का कैसा हिसाब था, वो उलमा के हिसाब से या उलेमा के हिसाब से चलते थे, उनके धर्मगुरु समझ लीजिए। और उलमा का काम यह था कि जो इस्लाम में शरीयत का कानून है, शरिया कानून है, उस कानून के अनुसार राज शासन चलाने में मदद करे। तो उलमा से अपेक्षा की जाती थी कि वो राजा का शासन शरिया के तरह चलाए। और भारत में कार्य सरल नहीं था क्योंकि यहां पर ज्यादा से ज्यादा जनसंख्या क्या थी, वो हिंदू थी। अब देखते जाइए कैसे कैसे ये कंसेप्ट बनता चला जाएगा। भारत में इस्लाम के आगमन के बाद अनेक परिवर्तन हुए।
ये इन परिवर्तन ने भारत के दूर दराज क्षेत्रों तक कई सामाजिक समुदाय जैसे किसान, शिल्पी, योद्धा सबको प्रभावित करना शुरू किया। ये जो नया नया साम्राज्य नया साम्राज्य बना था, नया धर्म था, इसने सबको प्रभावित किया। और जिन लोगों ने इस्लाम, अब इसने ये सारे लोग कई, इसमें से कई लोगों ने इस्लाम धर्म स्वीकार करना शुरू कर दिया क्योंकि शासन इस्लाम धर्म का था। और जिन लोगों ने इस्लाम धर्म स्वीकार किया उनको ये चीजें करनी पड़ती थी। क्या? कलमा पढ़ना, नमाज पढ़ना, रोजा रखना, जकात देना, हज करना। ये पांच महत्वपूर्ण परंपराएं इस्लाम में हैं। आप कह सकते हैं कि ये इस्लाम धर्म का कर्मकांड है। ठीक है, जैसे हिंदू धर्म के कर्मकांड में यज्ञ करना, दान देना, बलि देना, ये सारी चीजें व्याप्त थी। ऐसे ही इस्लाम धर्म का ये कर्मकांड है जो करना पड़ता है। आपको कलमा पढ़ना पड़ेगा, नमाज पढ़ना पड़ेगा, पांच वक्त का नमाजी कहा जाता है, है ना, रोजा रखना पड़ेगा, दिन भर आपको भूखा रहना है, तब रात को खाना है, जकात देना, कुछ कर देना है, हज करने जाना, मक्का मदीना जाना है। ये सारी चीजें इस्लाम धर्म में व्याप्त थी और यहां भी चलती जा रही थी। जिस तरह से हार्डकोर वैदिक परंपरा को फॉलो करने से समस्याएं समाज में आई, मतलब वैदिक परंपरा को फॉलो करने से नहीं आई, उससे जो उससे जो कुरीतियां व्याप्त हो गई उसको गलत पेश करने से, तो भक्ति परंपरा उभर कर आई। उसी तरह से इस वाले कंसेप्ट से हटकर जिन लोगों ने एक सर्वसाधारण धर्म की स्थापना इस्लाम के साथ की, वो सूफी परंपरा कहलाई। मतलब हुआ ये कि बहुत सारे ऐसे विचारक हुए जिनको लगा कि नहीं, हम ये शरीयत कानून और ये नमाज पढ़ना और ये कब करना, ये नहीं, एक हम अलग फकीरी वाली जिंदगी बिताएंगे, एक अलग साधारण से रहने वाला, साधारण से दिखने वाला संप्रदाय बनाएंगे। और वो इस्लामिक परंपरा का ही सिद्धांत था और वो था सूफी मत। ठीक, सूफी मत मुस्लिम विचारकों का एक धार्मिक संगठन है, ध्यान रखिए, जो जनसाधारण को भौतिक जीवन से दूर रहकर संयमी जीवन व्यतीत करने पर बल देता है। यानी जो इन्होंने कहा कि इस्लाम को मानने वाले लोगों, ये जो चीजें आप कर रहे हैं उसको चलिए अलग हो गया, लेकिन आप इस दुनिया से अलग होकर, इसके नियम कानून जो है उसके अलग होकर एक साधारण जीवन जी लीजिए, अलग जीवन जिए, और वो कहलाया मत सूफी मत। सूफी मतावलंबी के जीवन का मुख्य उद्देश्य परोपकार और दीन दुखियों की सेवा करना था। ये इंपॉर्टेंट है। अब जो इस्लाम फॉलो कर रहे थे उसमें मेन ये था कलमा पढ़ो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, जकात दो। यहां क्या था सूफी में कि इस आपके जीवन का मुख्य मन क्या होना चाहिए, आप परोपकार करिए, दीन दुखियों की सेवा करिए। इस मत का उदय इस्लाम के रहस्यवाद से होना स्वीकार किया जाता है। इसको बोला जाता है मिस्टिक मिस्टिक इस्लामिज्म। मतलब जो इस्लाम में रहस्य है, जो यानी जो रहस्य मतलब क्या कि जो चीज आपको दिखाई पड़ रही है उससे परे जो चीजें हैं वो सूफीज्म से है। सूफीज्म एक बहुत ही कह सकते हैं कि जिसको कह रहे हैं ना कि बिल्कुल अनौपचारिक एक मत जिसमें बहुत ज्यादा नियम कानून ना हो, लोगों के बीच में रह के नाचते झूमते गामते नाचते हुए झूमते हुए गाते हुए अल्लाह के नामों का जिक्र करते हुए, एक जिक्र जो आप सब सुनते हैं ना, इसका जिक्र हुआ है, अल्लाह के कई नाम है उसका जिक्र किया जाना है। जैसे भक्ति परंपरा में कीर्तन और नाम का जप करना है भगवान के नाम का, वैसे ही यहाँ इस्लाम के इस सूफी परंपरा में जिक्र होता है अल्लाह का, और अल्लाह का नाम लेते हुए नाचते झूमते हुए मदमस्त रहते हुए ये पूरी परंपरा बनी, जिसका मत ये था कि परोपकारियों की सेवा करनी है और संयमित जीवन जीना है। अब सूफी मत का जो एक तरह से कह सकते हैं प्रादुर्भाव हुआ, सबसे पहले इसका जाता है इराक के बगदाद से। भारत में तो ऐसे हुआ, इराक के बगदाद में एक कुछ संतों का नाम आता है जैसे राबिया। अब ये राबिया संत हुई जिन्होंने क्या किया, <coughs> सॉरी, अल्लाह के नाम का लेना शुरू किया और जो उलेमाओं द्वारा बनाए गए नियम कानून सरिया ये सब चीजें हैं या जो उलेमाओं द्वारा बताया जा रहा था उसका विरोध करके एक अलग पंथ पर चलने की बात की। तो शुरू में इन लोगों को मारा गया, दबाया गया कि ये इस्लाम के द्रोही हैं, ये असली इस्लामी नहीं है, मोमिन नहीं है। लेकिन धीरे धीरे ये मत जो है वो फैलता चला गया और माना जाता है कि जो सूफी शब्द है ये सोफिया से बना है, जिसका मतलब ज्ञान होता है। कुछ लोग कहते हैं कि सूफी शब्द का मतलब सफा से बना है, जिसका मतलब होता है पवित्र होना, एक ये भी मत चलता है। इस प्रकार कुछ अन्य विद्वानों का मानना है कि मुहम्मद साहब के समय मदीने के मस्जिद के चबूतरे पे जो लोग बैठ के साधना करते थे उनको सूफी कहा गया। तो सूफी शब्द के दो तीन अर्थ बताए जाते हैं, लेकिन कुल मिलाकर ये जो इस्लामिक कानून या इस्लामिक कुरान वाला रास्ता है उसको उससे हटके इस्लाम को मानते हुए सादा सिंपल साधारण जीवन जीने की एक परंपरा है, जिसमें अल्लाह का जिक्र करते हुए जीवन बिताया जाता है। महमूद गजनवी की पंजाब विजय के बाद भारत में कई सूफी संतों का आगमन हुआ और सबसे पहले आने वाले संतों में थे शेख इस्माइल। इनका नाम बहुत महत्वपूर्ण रूप से आता है, इसको आप जो लाहौर में पहले बार आए। और फिर भारत में 1200 से लेकर 1500 ईस्वी तक सूफी मत फैलता चला गया। इस दौरान भक्ति आंदोलन भी चल रहा था और सबसे अच्छी बात यह देखी गई कि सूफी मत और भक्ति आंदोलन ने एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं किया, बल्कि जितने सूफी संत हुए और जितने भक्ति आंदोलन के संत हुए सबने उस समय हिंदू मुस्लिम एकता की बात भी कही। उन्होंने कहा भाई सबको एक साथ मिलकर रहना पड़ेगा, सबको एक साथ मिलकर रहना चाहिए। अच्छा, खास करके ये मुगल वंश के पहले की बात की जा रही है। मुगल वंश के आने के बाद तो कुछ कट्टरता और दिखाई पड़ी, लेकिन इस काल में यह देखा गया कि सूफी मत और हिंदू पर का जो भक्ति परंपरा था वो दोनों एक साथ चलते हुए दिखाई पड़ रहे थे। दोनों में समानताएं कुछ थी। समानताएं थी कि दोनों दो तीन चीजों के प्रति एकदम एक थे। पहला, दोनों जाति या सामाजिक विभेद के खिलाफ थे। ठीक है, अगर जाति व्यवस्था की बात की जाए तो दोनों क्या होते थे, दोनों इसके खिलाफ रहते थे। ठीक है, यानी उनको लगता था कि सब में समानता होनी चाहिए। इसके अलावा कर्मकांड या आडंबर, इन दोनों के खिलाफ ये दोनों रहते थे। जैसे इस्लाम धर्म में भी जो आडंबर या दिखावा था या हिंदू धर्म में जो दिखावा था, तो भक्ति काल वाले और सूफी दोनों उसके खिलाफ रहा करते थे, ठीक है। इसके अलावा दोनों में एक कॉमन चीज जो दिखाई पड़ रही थी वो धार्मिक सहिष्णुता थी। जो सूफी मत है, आगे भी चर्चा करेंगे, इसमें धार्मिक सहिष्णुता है, यानी वो सभी धर्मों को साथ लेके चलने की बात करती है, कोई कट्टरता की बात नहीं करता है। यही भक्ति काल के संतों में भी दिखाई पड़ता है। इसीलिए ये कारण रहा कि भक्ति काल में भी और ये दोनों समय सूफी मत, इसीलिए एक साथ आप पढ़ रहे हैं, दोनों का विकास चलता रहा। तो 1200 से 1500 ईस्वी तक धीरे धीरे सूफी मत का विकास होता रहा। अब आइए समझते हैं कि सूफी मत के सिद्धांत क्या थे। तो 11वीं शताब्दी आते आते सूफीवाद एक पूर्ण विकसित आंदोलन बन गया और सूफी परंपरा और कुरान से जुड़ा अपना एक साहित्य था और उसके अपने सिद्धांत भी थे। तो कुरान से कोई ये अलग जाकर बात नहीं करता था, लेकिन उसको एक जनसाधारण की चीज ले आना और सामान्य जीवन जीने पर बल देता था। ये नहीं कि एकदम कोई ऐसे नियम कानून से चलिए जिसके बिना आप चल ही नहीं सकते, ऐसा इसका मत बिल्कुल नहीं था। क्या क्या इसको इंपॉर्टेंट रूप से इसके सिद्धांत थे? परमात्मा की एकता में आस्था। इसको लगता था कि परमात्मा जो है वो एक है, एक अल्लाह है, उसका नाम लीजिए आप और उसी में एक हो जाइए, एकाकार हो जाइए, जिस तरह से भक्ति परंपरा में चलता था। इसके अलावा एक परमात्मा है, एक अल्लाह है, ये भी मानता था। भारत में जो अद्वैत सिद्धांत दिया था शंकराचार्य ने, जिसमें बोला था एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, एक ही ब्रह्म है और कोई नहीं, इससे मिलता जुलता ये कंसेप्ट है। इसीलिए आगे इन सूफी संतों में सिलसिले जो हुए उसमें चिश्ती ने बहुत ज्यादा माना है उस सिद्धांत को। तो परमात्मा की एकता में आस्था सूफी मत में था। भौतिक जीवन का त्याग ये इंपॉर्टेंट है, जो फिजिकल वर्ल्ड है, जैनों जैन और बुद्ध के तरह और बाद में जो भक्ति मार्ग के भी संत हुए उनकी तरह, उन्होंने कहा कि भौतिक जीवन से आप अलग होकर एक आश्रम में रहिए, या जो आप ये सुख दुख भोग रहे हैं, जो आपको लालसा है दुनिया की, इससे अलग होकर फकीर वाली जिंदगी जी लीजिए। प्रेम को महत्व, प्रेम को महत्व भक्ति ने भी दिया था, इन लोगों ने भी दिया कि यहाँ पर ज्ञान इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रेम इंपॉर्टेंट है। लोगों से लोगों का प्रेम होना चाहिए, जिसको जरूरत है उसको मदद करिए, सद्भावना की जरूरत है, सबको हेल्प की जरूरत है। गुरु को महत्व ये भी इंपॉर्टेंट था। अब इसमें गुरु का सिस्टम चलता था, ठीक है, जिसमें मुरीद होते थे और पीर होते थे। तो पीर और मुरीद या मुर्शिद, पीर या मुर्शिद जो गुरु के रूप में रहते थे और इनको मानने वाले इनके अनुयायी कहलाते थे मुरीद, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण कंसेप्ट चलता था और यही ठीक चीज भक्ति आंदोलन में भी चल रही थी। भक्ति काल में भी जो संत थे उनको ये मानना था कि अगर आपको भक्ति की प्राप्ति करनी है, आपको सही आचरण लेकर चलना है, तो आपको अपने आप को गुरु को समर्पित करना पड़ेगा। तो ये कंसेप्ट उस समय बहुत चल रहा था। धार्मिक सहिष्णुता जिसकी मैंने अभी बात की कि धर्म एक समान है, सभी धर्मों को एक साथ लेकर चलना चाहिए।
और हृदय की पवित्रता पर बल। ये कहा गया कि आपका जो हृदय है वो साफ होना चाहिए। यही हाल आपको भक्ति आंदोलन में भी दिखाई देगा, कबीर में भी दिखाई देगा कि रोज नहाने से क्या हुआ अगर मन का मैल नहीं धुला, है ना। तो ये वो कंसेप्ट थे जो सूफी में दिखाई दे रहे थे और बहुत रोचक था। फिर इस सूफी मत का प्रचार प्रसार भी, जैसे भक्ति आंदोलन में लोग घूम घूम के नाच के कीर्तन करते थे, इसमें भी आ, कई सारे आ, आ, संगीत का, जैसे अमीर खुसरो का जब आप नाम सुनेंगे तो कई सारे रागों का, तालों का प्रचार करना, गा गा के अपनी बातें कहना, सूफी कई सारे आ, आ, ऐसे गायन है, जैसे आपने अमीर खुसरो को सुना होगा, वो कई सारे सूफी चीज़ों को गाते हैं और वो जब वो आप उनको सुनेंगे उन सूफियाना गीतों को तो आपको लगेगा कि जैसे वो आपको आज के प्रेम इश्क मोहब्बत पर भी अगर वो गीत रहेगा तो लगेगा कि कोई व्यक्ति आत्मा या परम अल्लाह से या परमात्मा से कोई बात कह रहा है, इतना वो डिवोशनल दिखाई देगा। तो ये सारी सूफी परंपराओं में ये चीज़ें <clears throat> दिखाई देती हैं। फिर सूफी में एक और इंपॉर्टेंट जो चीज़ चलती थी वो चलता था खानखा, दरगाह या सूफी सिलसिले। ये दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अब खानखा का मतलब आप आश्रम से ले सकते हैं, ऐसी जगह जहां पर सूफी को फॉलो करने वाले लोग एक साथ रहते थे। सिलसिला जो है वो एक कड़ी को, चेन को कहते थे कि एक व्यक्ति ने एक कड़ी सूफी का शुरू कर दिया, दूसरे ने दूसरी कड़ी को शुरू कर दिया। ये इंपॉर्टेंट है, आगे एक सेशन में इसको अलग से भी हम देखेंगे, थोड़ा सा इसको समझते हैं। तो ग्यारहवीं शताब्दी तक आते आते सूफीवाद एक पूर्ण विकसित आंदोलन बन गया और इसके एक संगठित संस्था का रूप धारण कर लिया, यानी एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह ये चलने लगा। सूफी लोग स्वयं को संस्थागत दृष्टि से एक समुदाय बनाकर रहते थे और वो खानखा कहते थे, खानखा के आसपास रहते थे जहां भी वो रहते थे। खानखा एक फारसी शब्द है जिसका मतलब आश्रम है। खानखा में सूफी पीर यानी जो गुरु होते थे वो अपने मुरीद या अनुयायियों के साथ रहते थे, यानी खानखा में गुरु होंगे, उनके साथ मुरीद यानी उनको फॉलो करने वाले लोग रहते थे। खानखा का नियंत्रण शेख, पीर अथवा मुर्शिद के हाथों में होता था। तो जो शेख होता था, पीर होता था, यहाँ का जो वहां वहां का जो मुर्शिद या गुरु होता था वो उसका नियंत्रण करता था। पीर तथा मुरीदों का पारस्परिक संबंध सूफीवाद व्यवस्था का इंपॉर्टेंट अंग था। तो मैंने आपको बताया कि पीर और उनके जो शिष्य मुरीद होते थे, ये सूफीवाद की सबसे महत्वपूर्ण बात थी, है ना। इसके बिना कोई सूफीवादी संगठन या ऐसा खानखा चलता नहीं था। तो एक गुरु होगा, उसको फॉलो करने वाले लोग रहेंगे, ये सूफीज्म में दिखाई पड़ता था, ठीक है। अब सूफी परंपरा के अंतर्गत पीर अपने जीवन काल में अपने उत्तराधिकारी को भी चुन देते थे कि भाई ये जो खानखा या आश्रम है, मेरे जाने के बाद इसका हेड कौन रहेगा। तो जिसको वो चुनते थे उसको वली कहा जाता था। जैसा आपने बौद्ध परंपरा में देखा होगा कि लोग अपने उत्तराधिकारी को चुनते हैं तो उनको लामा कहा जाता है, है ना। तो यहाँ पर उनको वली कहा जाता था, ठीक है। वली अपने पीर के सिद्धांतों का अनुपालन करते हुए उनके द्वारा जो कार्य किया जाता था उसको आगे बढ़ाते थे। सूफीवाद में दरगाह का बहुत इंपॉर्टेंट मतलब है, जिसको दरबार भी कहते थे कि हम उनके जैसे हाजी अली की दरगाह पे जा रहे हैं तो माना जाता है कि उनके उनका दरबार है वो, है ना। तो ये दरगाह का इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो आपको सूफीवाद में ही दिखाई पड़ेगा।
अब जो मुरीद या उनके मानने वाले लोग होते थे वे अपने पीर के प्रति श्रद्धा रखते थे और पीर की दरगाह पर जियारत के लिए वो जाते थे और ये चीज बन गई। आज भी लोग जियारत के लिए पीर की दरगाह पे जाते हैं, जो गुरु हैं उनकी दरगाह पर जाते हैं। बारहवीं शताब्दी के आसपास सूफीवाद अनेक पंथ और सिलसिलों में बट गया। ये इंपॉर्टेंट बात है। सूफीवाद में फिर क्या हुआ, कई सारे संप्रदाय, पंथ, सिलसिले बट गए। उन सिलसिलों की भी चर्चा हम करेंगे। सिलसिला का मतलब मतलब है जंजीर, जो शेख और मुरीद के बीच एक रिश्ता बनता है। पहली अटूट कड़ी पैगंबर मोहम्मद साहब से जुड़ी है, तो उनको मानते थे कि पैगंबर साहब से एक कड़ी चली है जो अलग अलग सिलसिले में अलग अलग जगहों पर बटी हुई है। ठीक है, अब देखिए जो सूफी सिलसिले हैं वो दो तरीके से बताए गए हैं। एक है बेशरिया, एक है बाशरिया। सरिया के बारे में मैंने आपको बताया कि सरिया एक तरह का, जैसे हिंदू में स्मृतियां होती थी, मनुस्मृति, नारद स्मृति याज्ञवल्क्य की स्मृति, जिसमें नियम कानून होते थे, उस तरह से इस्लाम में सरिया धर्म है जिसमें नियम कानून बताए गए हैं हर चीज के। तो सूफी सिलसिलों में वो सिलसिले जो इस सरिया कानून को फॉलो करते हैं वो बासरिया कहलाए, और जो उनको फॉलो नहीं करते हैं वो बेसरिया कहलाए। तो सूफी सिलसिले दो भागों में बट गए, बेशरिया, बासरिया। बासरिया का अभिप्राय था कि इस्लामी कानून या सरिया का पालन करने वाले सिलसिले, और जो बेशरिया थे इसका मतलब था जो सरिया में बंधे हुए नहीं थे। ठीक, तो आप इसको इजिली देख सकते हैं, ये होते थे आपके सिलसिले, ठीक, बेशरिया, बासरिया। ठीक, तो बे मतलब बिना, ठीक है, तो ये क्या मानते थे, शरिया को नहीं मानेंगे। ये मैं इसलिए लिख रहा हूं बार बार कि आपको चीजें इंक्लूड अभी दिमाग में बैठ जाएं। और बाशरिया, शरिया को मानने वाले, ठीक है, एक तरह से आस्तिक नास्तिक कह सकते हैं आप इसमें। ठीक है, तो ये सिलसिले वाली कंडीशन थी कि बेशरिया बाशरिया, ये दो तरह के सिलसिले सूफी मत में हो रहे थे जो सूफी मत के विकास में दिखाई पड़ रहे थे। ठीक है जी, चलिए, बेशरिया सूफी संत खानखा का तिरस्कार करके रहस्यवादी और फकीर की जिंदगी बिताते थे। वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए सूफी मत में पहले क्या हुआ कि खानखा रहेगा, एक आश्रम रहेगा, आश्रम में एक पीर रहेंगे, उनके मुरीद रहेंगे। तो बेशरिया वो लोग कहते हैं नहीं ये सब नहीं मानेंगे, हम घूमेंगे, फकीरी की तरह घूमते हैं। तो आपने कई देखा होगा कई कई मुस्लिम सूफी संतों को जो कुछ बजाने वाला लेके घूमते रहते हैं जोगी फकीर की तरह। तो ये फकीरी वाला जो कंसेप्ट आया वो यहीं से आया। फिर इनको कलंदर कहा जाने लगा, मदारी, मलंग, हैदरी, कई नामों से इनको जाने लगा, जाना जाने लगा, जिनको आ, जिनको किसी से मतलब नहीं है, जिनको खानखा से मतलब नहीं है, जिनको सरिया कानून से मतलब नहीं है, जिनको रहने सहने की कोई चिंता नहीं है और किसी भी तरह वो घूम रहे हैं। तो ये बेशरिया वाले लोग कहलाए। तो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सूफी मत के विकास से संबंधित हमने था। अब जो ये सिलसिले बने ना, ये सिलसिले कादरिया, सुहरावर्दी, ठीक है, नक्शबंदी, इन सभी सिलसिलों की चर्चा भी हम अगले टॉपिक में करेंगे और देखेंगे कि सूफी मत में वो कौन कौन से सिलसिले थे जो प्रमुख रूप से विकसित हुए। पर सूफी मत के इंट्रोडक्शन कहाँ से हुआ, कैसे ये चीज आई और क्या क्या इसके महत्वपूर्ण सिद्धांत, ये हमने इस टॉपिक में देखा। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। इसमें कहीं कोई डाउट है तो फिर से देखिए, नहीं समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में बताइए, और अगर आपको समझ में आ गया हो तो भी अपना फीडबैक जरूर बताइएगा। एक और बात का ध्यान रखना है कि मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com. इस वेबसाइट पर आकर जैसे मान लीजिए अगर आपने सीबीएसई सेवन टू ट्वेल्व हिंदी माध्यम सेलेक्ट किया और class 12 सेलेक्ट किया, तो यहां पर आप मेरे साथ गणित, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र जैसे महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको पूरे सिलेबस का ओवरव्यू मिलता है, हर चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, छोटे छोटे topic wise videos, MCQ, NCERT solutions, ये सारी की सारी चीजें आपको निःशुल्क Magnet Brains Hindi पर उपलब्ध कराई जाती हैं। ठीक है, और आप जैसे ही क्लिक करेंगे वॉच now पे आपका ये चैप्टर खुल के आ जाएगा। यहां से आप Next Video या प्रीवियस Video पर जा सकते हैं। ठीक है, और आप चाहें हमारी वेबसाइट से पढ़ें, ऐप से पढ़ें या आप हमारे यूट्यूब से पढ़ें, ये सारी की सारी शिक्षा आपको क्या होती है, बिल्कुल निःशुल्क दी जाती है। तो आप फटाफट इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलते हैं अगले चैप्टर में अगले टॉपिक के साथ अगले Video में। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.